Welcome to D Kumar Life Science Classes. I am Dheerendra Kumar. आज हम लोग बात करें, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है cellular response to specific combination of extracellular signal molecule. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपके एग्जाम में पूछा जाता है। दोस्तों ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो हम इसमें बात करते हैं तो देखा जाए हमारे बॉडी के जितने भी ऑर्गन है, जितने भी आपके सेल होते हैं, उनके अंदर एक स्पेसिफिक बाइंडिंग एक्टिविटी होता है। कि स्पेसिफिक बाइंडिंग एक्टिविटी की बात करते हैं, the cellular response to a particular extracellular molecule depend on its binding to a specific receptor protein located on surface of target cell on in its nucleus और cytoplasm. देखा जाए जितने भी आपके सेल होते हैं उनके ऊपर क्या होता है कि स्पेसिफिक आपके क्या होते हैं receptors होते हैं, जो किसी भी सेल की डिमांड जो होती है, चाहे प्रोटीन को लेकर के, चाहे कोई बायोमोलिक्यूल को लेकर के, तो वैसे ही क्या होता है उस टाइप के receptor से बाइंड करता है, आपका ligand से बाइंड करता है वो receptor, और उसको इन साइड क्या करता है, उसको ट्रांसपोर्ट करता है। द सिग्नल molecule, अब इसमें पढ़ना होता है सिग्नल molecule कौन कौन से हो सकते हैं, जैसे आपके hormone है, फेरो hormone है, neurotransmitter act as a ligand which bind to specific receptor. जो क्या करता है कि स्पेसिफिक receptor से क्या करेगा, बाइंड करेगा और बाइंड करके उसको ट्रांसपोर्ट करेगा। The binding of a ligand to its receptor cause a conformational change in the receptor that initiate a sequence of reaction leading to a specific cellular response. तो इस पे देखा जाए दोस्तों, जब ligand आपका receptor से बाइंड होता है तो उसका जो conformational चेंज हो जाता है, receptor में conformational चेंज हो जाता है और एक cellular response को क्या करता है, जनरेट करता है। तो ये वेल नोन है कि हमारे बॉडी के जितने भी आपके hormone होते हैं, जितने भी आपके फेरो hormone है या neurotransmitter आपके होते हैं, उनका एक स्पेसिफिक क्या होता है, receptor से बाइंड करता है। क्योंकि देखा जाए वेरिएंट टाइप के लिगेंड्स होते हैं जो हमारे receptor से बाइंड करते हैं, और वैसे ही क्या होता है रिस्पॉन्स आपको क्या होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट आपका कंसेप्ट होता है। तो different cell type may have different site of receptor for the same ligand, each of which induce a different response. तो देखा जाए, देखा डिस्कस करें तो हम लोग के जितने भी आपके सेल होते हैं डिफरेंट टाइप के सेल होते हैं, उनके receptor आपके क्या होते हैं डिफरेंट होते हैं, वो सेम ligand से बाइंड करते हैं और ऐसे रिस्पॉन्स क्या करते हैं, जनरेट करते हैं। जैसे एग्जाम्पल की बात करें, आप कोई चीज़ भोजन यदि फूड इनटेक करें तो फूड में देखा जाए आपके स्वीटनेस भी यदि है, बिटर भी है, साल्ट भी है, तो आप देखते हैं कि आप ये तीनों एक साथ आप उसको इनटेक कर रहे हैं तो हमारे जो जीभ के जो टंग के receptors होते हैं इन तीनों ligand से क्या करेगा, बाइंड करेगा और वैसे रिस्पॉन्ड क्या करेगा, रिपेंड करेगा। आपको भोजन में, आपके खाने में आपका स्वीटनेस भी पता चलेगा, बिटर भी पता चलेगा और साल्ट भी पता चलेगा, माने तीनों चीजें क्या होगा वहां पे वो क्लियर होंगी। तो बिकॉज ऑफ receptors.
The same receptor may occur on various cell type and bind the same ligand may trigger a different response in each type of cell. Well known है, अभी हम लोगों ने बात किया कि जो भी आपके ligand होंगे बाइंड होंगे और वहां पे डिफरेंट डिफरेंट रिस्पॉन्स क्या करेंगे, शो करेंगे। Different cell response a variety of way to same ligand. जो सेम ligand के साथ क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी क्या करता है, आपको शो करता है। जैसे acetylcholine receptor are found on the surface of striated muscle cell, heart muscles cell and pancreatic cell. जैसे आपका एसिटिलकोलिन होते हैं, ये आपके क्या होते हैं, ये सेल के सरफेस पे आपके क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। और अब देखा जाए एसिटिलकोलिन क्या है, ligand एक है, लेकिन वो डिफरेंट डिफरेंट सेल में क्या हो रहा है आपका एग्जिस्ट हो रहा है और रिस्पॉन्स क्या करेगा, सेम करेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपका होता है। Release of acetylcholine from a neuron adjacent to a striated muscle cell trigger contraction, whereas release adjacent to the heart muscle slow the rate of rate of contraction. अब इसमें देखा जाए एसिटिलकोलिन यदि आपके मसल से जनरेट हो रहा है, रिलीज हो रहा है, तो हमारे हार्ट को क्या करता है, ट्रिगर करता है, उसकी हार्ट बीट को क्या करता है, बेटर करता है। लेकिन यदि वही एसिटिलकोलिन आपके हार्ट से जनरेट हो रहा है, रिलीज हो रहा है, एडजेसेंट से रिलीज हो रहा है, तो हमारे क्या करता है, हार्ट बीट को स्लो कर देता है। तो देखा जाए रिस्पॉन्स क्या हुआ, डिफरेंट हो गया, लेकिन ligand क्या है, एक है। तो different receptor ligand complex can induce the same cellular response in some cell type. जैसे हम बात कर लेते हैं लीवर सेल, फॉर एग्जाम्पल की बात करें liver cell, the binding of either glucagon its receptor or epinephrine nephrine to the its receptor can induce degradation of glucagon and release the glucose into the blood. अब इसमें देखा जाए लीवर सेल की बात करते हैं, यदि कोई भी आपका receptor बाइंड हो रहा है ग्लूकागन से या एपिनेफ्रिन से receptor से, तो क्या होता है, एक ग्लूकागन क्या होगा, ब्रेक हो जाएगा और डिग्रेड हो जाएगा और क्या रिलीज कर देगा वहां पे, ग्लूकोज molecule, और ये ग्लूकोज molecule क्या होगा, आपके ब्लड में आपके ट्रांसपोर्ट हो जाएगा। These examples show a receptor protein is characterized by binding specific for a particular ligand and they result in hormone ligand complex exhibit effector specificity. अब इसमें देखा जाए दोस्तों, अभी हम लोगों ने देखा कि हमारा जब ग्लूकागन डिग्रेड हो रहा है तो क्या करेगा, स्पेसिफिक बाइंडिंग होगा और बाइंडिंग होकर क्या करेगा, वो आपका जो hormone है वो क्या करेगा, पूरी बॉडी में आपका ब्लड के थ्रू सर्कुलेट हो जाता है। स्टेरॉयड hormone की बात कर रहे हैं, thyroxine and retinoid being lipophilic are transported by the carrier protein in the blood. तो इसमें देखा जाए जैसे स्टेरॉयड hormone हो गया, थायरॉक्सिन हो गया, रेटिनॉइड हो गया, ये क्या होता है, लिपोफिलिक आपके हार्मोन्स होते हैं जो ट्रांसपोर्ट होते हैं किससे, आपके ब्लड के through. After dissociation from these carrier such hormone diffuse across the cell membrane bind to specific receptor in cytosol और nucleus. अब इसमें देखा जाए दोस्तों, यदि डिसोसिएशन हो जाए, यदि आपका लेट करिए ब्लड में कहीं पे डिसोसिएशन हो गया, यदि आपके ब्लड वाल में कोई डिसोसिएशन हो गया, तो क्या होता है, वो आपका जो hormone है वो क्या हो जाएगा, आपको सेल माने वो डिफ्यूज होकर के cytosol या nucleus के मेम्ब्रेन से क्या करेगा, और receptor से बाइंड कर लेगा। The receptor hormone complex then act on nucleus DNA to alter transcription of specific gene. तो ये हमारे जो जीन को क्या करेगा, उसके ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस को चेंज कर देगा, अल्टर कर देगा। जैसे दोस्तों यहाँ पे स्ट्रक्चर मैंने बनाया है, देखा जाए this is the blood vessels, ये आपका hormone है, देखा जाए hormone आपके ब्लड के थ्रू आपके फ्लो हो रहे हैं। अब देखा जाए किसी प्रकार से आपका ब्रेक हो गया, यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे देखा जाए कैरियर प्रोटीन इन ब्लड, ये हल्का सा कहीं पे ब्रेक हो गया तो डिग्रेड हो गया, तो क्या हुआ, ये hormone क्या हो जाएंगे आपके cytosol के सरफेस पे आ जाएंगे, सेल सरफेस पे आ जाएंगे, और सेल सरफेस का receptor बाइंड करके क्या करेगा, उसको सेल के अंदर करेगा, कहाँ पे, nucleus में। देखा जाए ये hormone जो रेड कलर में मैं कर रहा हूँ, तो क्या हो जाएगा, ये nucleus में आ गया, और nucleus में आने बाद क्या हुआ, देखा जाए यहाँ पे जो ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस है उसको क्या कर देगा, अल्टर कर देगा, चेंज कर देगा, आपके जे आपके ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस को क्या कर देगा, म्यूटेंट कर देगा, चेंज कर देगा। तो इसमें देखा जाए कि hormone जो है कैसे हमारे जीन को आपका अल्टर करता है, तो ये क्या है आपका स्पेसिफिक हुआ। अगेन मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, ये देखा जाए आपके hormone है जो स्टेरॉयड hormone या थायरॉक्सिन hormone जो है आपके ब्लड में फ्लो हो रहे हैं। यदि यहाँ पे कोई भी डिसोसिएशन हो जाए, आफ्टर डिसोसिएशन के बाद क्या होता है, यही hormone क्या करेगा, सेल के मेम्ब्रेन से बाइंड कर लेगा, और सेल के मेम्ब्रेन के receptor से बाइंड करके क्या करेगा, उसको इनसाइड कर देगा, तो क्या बना देगा, receptor hormone कॉम्प्लेक्स। और यही hormone क्या करेगा, nucleus के अंदर, देखिए यहाँ पे दोस्तों nucleus के अंदर आ गया, और nucleus के अंदर आकर के हमारे ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस को आपको चेंज कर दिया, अल्टर कर दिया। तो कहीं ना कहीं हमारे बॉडी में जो ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस हो आपका क्या हो जाएगा, अफेक्टेड हो जाएगा। इसी प्रकार से है polypeptide hormone and epinephrine which are water soluble which and post glandin which lipophilic all bind to the cell surface receptor. These binding trigger an increase or decrease of cytosolic concentration of secondary messenger, activate a protein kinase or change in membrane potential. बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे हम बात करते हैं, जैसे आपका सेल सरफेस के आपके receptors हो गए, ये इसके अंदर के क्या होते हैं, लो कंसंट्रेशन हो जाए सेकेंडरी मैसेंजर का, तो इसमें क्या जाएगा, जो ligand आपका होगा, ये देखा जाए जो ligand सरफेस से क्या करेगा, बाइंड कर लेगा, बाइंड कर क्या करेगा, आपके हाई कंसंट्रेशन को बढ़ा देगा, किसका, आपका सेकेंडरी मैसेंजर का। मतलब क्या है, यहाँ पे यदि लो आपका है तो यहाँ पे क्या करेगा, ligand सरफेस से बाइंड करके यहाँ पे देखिए कंसंट्रेशन बढ़ गया कि नहीं। यहाँ पे देखा जाए सेकेंडरी मैसेंजर, यहाँ पे देखा कंसंट्रेशन वेरी लो, लेकिन जब यहाँ पे जो ligand सरफेस receptor से बाइंड हुआ तो इसके अंदर क्या हुआ, आपका सेकेंडरी मैसेंजर कंसंट्रेशन क्या हुआ, इन इंक्रीज हो गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपके होते हैं। इस स्ट्रक्चर को दोस्तों बहुत ध्यान से देखिएगा। हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था कि कैसे कोई भी आपका मॉलिक्यूल बाइंड करके कैसे ट्रांसपोर्ट होता है आपके जीन लेवल पे, साइटोप्लाज्म से nucleus में कैसे जाता है। तो देखा जाए कोई भी आपका मॉलिक्यूल hormone है वो सेल सरफेस receptor से बाइंड किया, बाइंड करने बाद ये रिले मॉलिक्यूल्स होते हैं, बहुत से मॉलिक्यूल होते हैं जो इसको ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करते हैं। और ये कहाँ पहुंच जाता है, एक्टिवेटर जो आपके ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर आपके होते हैं, ये आपके जा, जाके यहाँ पे बाइंड कर ले, बाइंड कर देता है तो हमारा जो ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस क्या होता है आपका कहीं ना कहीं ऑपरेट होने लगता है। तो ये देखा जाए कहीं ना कहीं क्या होता है आपके बाइंडिंग प्रोसेस होता है, ठीक। इसी बोलते हैं पहले सिग्नल होना, receptor से बाइंड करना, ट्रांसडक्शन होना, देन रिस्पॉन्स, ठीक है। यहाँ पे रिस्पॉन्स क्या है, ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस क्या करना, ऑपरेट करना। हम दूसरी बात करते हैं, इसमें देखा जाए ए बी सी, ये आपके तीन आपके ligand है, जब सरफेस से बाइंड करते हैं किसी तो वो सेल क्या करता है, सर्वाइव करता है, ठीक। तो यहाँ पे क्या है, इस टाइप के जो ligand होंगे क्या होंगे, सर्वाइवल ligand के जैसा वर्क करेंगे, सर्वाइव को उसको कराएंगे सेल को। दूसरा बात करते हैं ligand आपका ए बी सी है जो सर्वाइवल का काम करते हैं, वहां डी और ई आपस में बाइंड हो जाए तो ये डी और ई जो ligand होंगे वो सेल के अंदर क्या करेंगे, ग्रो और डिवाइड करना चालू कर देंगे। मतलब सेल देखिए यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे डिवाइड करना चालू हुआ। देखा जब ए बी सी आपका ligand था तो सेल सर्वाइव हुआ, लेकिन यहाँ पे ए बी सी के साथ डी और ई आपका ligand, ligand बाइंड हुआ आपके सेल सरफेस से, तो सेल क्या किया, डिवाइड किया। तीसरा बात करते हैं, यदि आपका ए बी सी जो सर्वाइव करता था, यदि वहां पे एफ जी ऐड हो गया तो यहाँ पे डिफरेंशिएशन हो गया। ये देखा जाए ये सेल क्या करेगा, डिफरेंशिएट करेगा, साइज इसकी क्या होगी, इनहेंस हो जाएगी, आप यहाँ देख सकते हैं। लेट करिए यदि इस सेल सरफेस पे कोई भी receptor बाइंड नहीं किया तो इस सेल क्या हो जाएगा, एपोप्टोटिक हो जाएगा, मतलब सेल डेथ हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या जाएगा, सेल डेथ क्यों हो जाएगा, क्योंकि कोई यदि ligand इससे बाइंड नहीं करेगा, बाइंड नहीं करेगा तो कहीं ना कहीं क्या होगा, सेल के अंदर कोई रिस्पॉन्स नहीं आएगा, और सेल के रिस्पॉन्स नहीं आएगा तो क्या हो जाएगा, सेल डेथ हो जाएगा। तो ये दोनों स्ट्रक्चर देखा जाए, यहाँ पे क्या है, इस स्ट्रक्चर में क्या बताया गया, रिस्पॉन्स। इस स्ट्रक्चर में क्या बताया गया कि कोई भी ligand यदि बाइंड करता है तो सेल पे क्या इफेक्ट होता है, सेल सर्वाइव करता है, ग्रो करता है, डिवाइड करता है, डिफरेंशिएट होता है और डाई होता है। डाई को क्या बोलते हैं, एपोप्टोसिस। थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक देखा और ये वीडियो बनाने में काफी हमने रेफरेंस का यूज किया। नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे nuclear receptor and ion channel linked, बहुत इंपॉर्टेंट receptors हैं। Thank you, all the best. दोस्तों इस लेक्चर को आप शेयर शेयर करिएगा, क्योंकि आपका एक शेयर किसी एक बच्चे के लिए बेटर कर सकता है। Thank you, all the best.